नज़िशे परता है इधार का मतलब क्या है? है ये दीवार तो दीवार का मतलब क्या है? आज तफसील से पूछी है आमदन मेरी सोचता हूँ के मेरे यार का मतलब क्या है? अलबेला सजन आयो रे, आयम इफना जायो रे, हलमर सिरते पायो रे मिया सिचुएशन नहीं कावू हो रही तो अब ते शीव आ रहे हैं वासे चौधरी देखने वालो जाने वालो आप सबको हमारी तरफ से अससलाम अलेकुम अलेकुम अससलाम या हाल चाल है आज लग रहे हैं आप स्कूल से आ रहे हैं अच्छा पापड बेज के सारे पापड़ी खराब हो गया है हलो हांजी अंटी इबा बैठी ठीक है अज कारना जाएं गुडिये क्लील जी रजाई पाड़ के शर्ट से जाई है नहीं नहीं ये फैशन आज के लग बड़ा हिन है ये सर कम अज कम तीन सो के पंदरा मिल रहे हैं इत्ते आप इंजवाए कर रहे हैं और से कोले आंगे बैगे खाला जी करे रहे हैं रिबा तेरा बेड़ा जाई पाड़ी बीजे भी बिलाते अपने आज के पहले मेमान को प और उनका साथ देने के लिए मारी दूसरी मेमान कराची तश्रीफ लाइवी हैं अक्टर हैं आर जे हैं थियेटर अक्टिविस्स हैं और साथी साथ फिटनेस ट्रेनर भी हैं मौतरमा मरिया मिनसारी तर एक बहुत अच्छा शेर लाया हूँ जी मैं मान दोनें बड़े काबले इतराम है लेकिन मेरा शेर आज पंजाब के नाम है अच्छा एक ही शक्सता जो समझता था मुझे पिर यू हुआ के वो भी समझदार हो गया सादा था सीधा था कभी बोलता ना था सियासी मेरा वो यार अब बुजदार हो गया ख्यासत इबादत हुंदी है जे कोई करे मान दारी दे नाल हर वरी तोखा हुंदाए स्वाम वचारी दे नाल उन्हें मुल्क दी खिद्मत की करनी जिननों मतलब है अपनी दे आड़ी दे नाल तेरा शेर तो मेरे भाई जैन के लिए है जी जी ठेके न वो तो फिटनस तो मैं भी फिट हूँ वो तो बाद में बाते हूंगे लेकिन इनके लिए तुम जितनी भी बेरुखी कर लो फिर भी तुम पे एतवार है तुम जितनी भी बेरुखी कर लो फिर भी तुम पे एतव है सुना है आपका और तरीन साहब का सास बहु वाला प्यार है आपके ही इंटाइनल हमला किया गिया है तो क्या हाल चाल है आप दोनों के अल्ला का बड़ा साल है गुड़ आप लोगों ने शो देखा हुए है यह एप्सुनूटली बलके आपका शो बड़े शौक से देखते इनों दाते साथ ही हवाई फायर सुरू कर दी हुए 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 फायर लेकिन मेरे समझने में आपके शो का एक सेग्मेंट बने शौक से देखता हुए वह कौन से और वह आपका जो रैपिट फायर रौंड एक आप करते ही है लिए अच्छा बड़े बने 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 और एक चीज जो कि आपके साथ आपके MNA बने से पहले जुड़ चुकी है ये वही वाली बात है जो कि जिस तरह अली तरी ने जब अलेक्शन लड़ा तो उनके साथ भी ये चीज अटेश थी आपके साथ भी उसी तरह अटेश है वो है आपके वालत साथ का नाम विजिस शामिमूद कुरेशी साथ फाइदा कितना होता है और नुकसान कितना होता है इसका जो आपके साथ दोनों चीज़े है उसका फाइदा भी है और उसका नुकसान भी है फाइदा मुझे तो एक बहुत बड़ा फाइदा ये है कि आज कल की सियासत में मेरे ख्याल से कि ये जो कहते है ना अन्होनी से मजले इसको है कि अलहमदुल्ला वालिद साब का 40 साल का 36-37 साल का सियासी करियर है और उनके उपर कोई एक उमली भी नहीं उठा सकता एक धबा भी नहीं है तो ये बहुत बड़ी ड्वांटेज है आज कल की सियासी है लेकिन उसके साथ साथ डिसड्वांटेज भी है क्योंके हमारे मुलक मुझे साथ आपको पता है कि एक फैड बन जाता है मैं अक्सर लोगों को कहता हूं कि महरूसी सियासत की डेफिनिशन बहुत जरूरी है क्या अगर आपका वालिद सियास अदान है तो आप सियासत में नहीं आ सकते ये कहां लिखा है अगर एक इनसान को एक जमाद टिकेट देती है और उस टिकेट के उपर मुन्तखिब होके आता है उसको अवाम वोट देती है तो वो उतना ही मेंबर है उस कौमी असेमली का ये सुभाई असेमली का जितना कोई और इंसान है लेकिन सारे सानूना इमरान खान साब मुझा ओना इमरान खान साब की कहन देने इमरान खान साब कहन देने ये अगर बंदा आवे ते सिद्धा किसे पार्टी ता चेर्मन बन जावे तो ओम अरुसी सियासत है लेकर अगर कोई बंदा वोट लेके आया तो उस बंदे ते मेरे चीए किसे हो रहे में की फर्क है हाँ अगर आपको कोई पोस्ट नहीं दी जारी जिस तरह के मौल फॉर्स करें कि आपको डिप्टी वाइस टेर्मन बना दी जाता पाकस्तान तरीक इनसाफ का और एक और चीज़ मुझे कभी का भी यह भी इंटरसिंग लगती है कि अब फर्स करें आप अगर इलेक्शन लड़ना चाते हैं और आपके अंदर एक है जजबा के आप खिदमत करना चाते हैं और आपका एक सिलसला भी है वहां से अपने हलके के अंदर सियासत का तो अब यह तो बड़ा जीब लगेगा कि शासाब जो है वो पीटिया की तरफ से इलेक्शन लड़े होते हैं और यह जो है नूनली का टिकेट मांग लेते हैं तो पाकिस्तन तहरीक इनसाफ के अपने मांगना था दूसरी बात यह है कि मैंने फॉरन एलेक्शन नहीं लड़ा मैं 2008 में इस हलके में आया था 2008 और 2013 में मैंने वालिद साब की पूरी कैमपेंड चलाई हलके मैं अपने आपको मतारिफ कराया दोस्तों से मिला उनकी खुशी गमी में शामिल हुआ 2008 का लेक्शन भुका के 2013 का लेक्शन भुका के फिर 2018 का लेक्शन लड़ा है तो मैं 10 साल इस हलके के अंदर मेरा मतलब है खुन पसीना लगा हुआ था यह आपकी ऐच क्या है मेरी इसर इतनी नहीं है मुझे जहां तक याद पढ़ता है आपकी एच तो बहुत कम है स्यासत बड़ा ओखा काम है स्यासत नहीं है कर दिया वरना आप तो I think one of the younger MNAs के अंदर आपका शुमार होना चाहिए इतने भी यांग नहीं है मतलब कि बीच में कही फिट होते है हमारे से और भी बहुत छोटे है बड़ स्यासत और जिनेटिक्स हमारा जो से कहते है ना शिर ले गए है इपिनान खाँ साब इनना थी बहुत इज़त कर देने चिटे वाला थी वह तो अच्छा इनना क्या कि मुझे वजीर लगा दे कि नहीं बज़र्गों तुसी बैठ हो लो मरियम ये बताएं के एक चीज बड़ी कमाल आपने दस साल की उमर में आरजिंग शुरू कर दी थी जी दस साल की उमर में आप क्या करती सी रेडियो पे बस शौक था मेरा भाई मुझे से दस साल बढ़ा है तो उसने जोइन किया था हम आये थे साओधी रेभिया से बस बोजो करता था मुझे भी शौक था और देज देन यूव बें दूए अजिए जिए अजिए ने आपके तो दस साल की उमर में रेडियो का शो करी तो किट शो था किट शो था वो बच्चों का यह जो करती थी किट थी तो अजिए अजिए अगली फिटनेस इंस्ट्रक्टर है सेर्टिफाइड अच्छा इनके लिए मैं असान कर देता हूं इनको भी नहीं समझेगी आप कितने पुश अप्स लगा सकती हैं वन गो आपको क्या लगता है मैं कितने आप उनको बताएंगी आप उनको ब सब्सक्राइब कर लें किने पहलों के लिए कोई जोगत भी नी बनती है इनसान पुदी सरम कर लेता है थोड़ी से पचास कुशप्स आप इन भन को लगा देती है और आई बिलीव कि आप वो जो डेड लिफ्ट कहते हैं उनको यह क्या होता है या आप वो कितने कर सकती है 110 केजी कि आप 110 केजी उठा के उठा के इधर नहीं इधर नहीं कर रही है मैंने शुरू किया था साड़े चार साल पहले तो ऐसी शौकिया जैसे जिम एक रेगिलर बंदा जोइन करता है तो ऐस जोइन इट उसके बाद से बस शौक और आप किटना अर्सा करती है जो आप जिम जाती है तो कितना टाइम गजारती है नहीं आपए दो गेंटे आप जिम क्या मतलब इतनी देर जिम में एकसी ही जी रहती है ने मशीना भी कर देंग विक hasnu अधोर तो फिर तो आपको इंस्पार करते हैं वो जिग वहाओत ज्यादा और यह वाखर ही सुपर अगर आप उनके पास जाए अपता भर वागन Państwoまだ बितना नहीं है बट पहले जब हम जल्शों में होते थे या बहुत जादा उनके साथ फिरते थे तो बड़ा लोगों को इंकारिज किया करते थे यार फिटनेस पे अपने काम किया करो मुझी बता है वोट डाला आपने जिस पार्टी को डाला वो जीत गई जी तो खुश है उस पार्टी से आप बिल्कुल क्यों ने क्यों ने आपका वोट कराची में था हाँ मेरा जुने तो ही वोट पांगे तो विच्ची जाप है आप ने वहाँ पे वोट डाला तो कहीं आप तहरीक इनसाफ को तो वोट नी डालना था हमारा जो पोलिंग स्टेशन था वो था लहोर में अच्छा अपका लहोर में वोट था हमने चेंज करवाया कोई तीन चार महीने पहले और किदर शिफ्ट हूआ आपका कराची आया और कहीं कराची में आपका वो वाला तुनित इसमें आमेर लाकत भी खड़े थे कोई मुश्किल भी नहीं हुई और सारी फैमिली गई थी और बलके माई पेरेंट उन्होंने पहली दफ़ा बोट दिया अच्छा वाँ बड़े रोन है उन्हों गया ना बड़े बड़ी इस बार हुआ है कि बहुत से ऐसे लोगों ने बोट डाला जो के पहले नहीं डालते थे इनके पेरेंट्स ने बी 南 तो आपने किया अपने पेरेंट्स को ने हम सारे इंफूरेंस करनी ही कोशश दो नहीं की बिल्कुल भी नए हम सारे वैसी घर में प्रो पीटिया हैं तो कैसा लग contemplation के इतने यंग आपका संथ एम पेरे बैटे में आ जैन से आपको शामिमूत कुरेशी जूनियर के साथ मिलकर आई हो भी यू एन इंप्रूवड वर्जिन पूरे मिलतांच एड़ा दिले रहा है मैंने मैंनी विख्या मुड़ें दे मज़ क्योंके नहर पार जर लें देनी ये इश्क नहीं आसा पस चित न समझ लीजे मुश्किल है ये जैसे के दो वक्त का खाना है हालात सुधरने को है वक्त अभी दरकार ये वादाए परता है या जान चुडाना है मक्सूद अगर है जंग तो ये भी जान लेना एक आग का दर्या है और ढूब के जाना है करता है